Hey guys, welcome to the session. इस सेशन में हम बात करने वाले हैं क्लास सिक्स की NCERT Polity का second chapter diversity and discrimination. First chapter हम इसका कवर कर चुके हैं डाइवर्सिटी, और अब है इसका Diversity And Discrimination, विविधता और भेदभाव। डाइवर्सिटी और डिस्क्रिमिनेशन क्लास सिक्स की पॉलिटी का सेकंड चैप्टर है। इसमें जो डाइवर्सिटी है भारत की, विविधता है, वो कब भिन्नता में बदल जाती है, यानी कि ऊंच नीच में बदल जाती है, और ये उसके साथ डिस्क्रिमिनेशन को लेके आती है। हमारे देश में हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, जैन, बौद्ध, पारसी अलग अलग धर्मों के लोग हैं। उनके बीच में भी अलग अलग जातियां हैं और एक साथ रहते हैं। उनके खान पान, उनके जो पहनने ओढ़ने की सिस्टम है, उनकी जो लैंग्वेजेस हैं, उनके रिचुअल्स हैं, उनके बिलीफ्स हैं, वो सब अलग अलग हैं, कलर अलग हैं, लिंग अलग हैं, लेकिन फिर भी वो डाइवर्सिटी के साथ साथ भारत में एक साथ रहते हैं और सब इंडियन कहलाते हैं। लेकिन यही डाइवर्सिटी जब उनमें ऊंच नीच की भावना पैदा कर दे, मान लो दो जाति हैं एक्स और वाई, कोई एक जाति अपने आप को सुपीरियर मान ले और दूसरी को इन्फीरियर मान ले, खुद को सोचे कि मैं बड़ी जाति हूँ, मैं इनसे ज़्यादा अधिकार पाने योग्य हूँ, और ये छोटी जाति के लोग हैं, ये कम अधिकार पाने के लोग योग्य हैं, तो तब शुरू होता है डिस्क्रिमिनेशन यानी भेदभाव। अब ये डिस्क्रिमिनेशन जाति के आधार पे भी हो सकता है, धर्म के आधार पे भी हो सकता है, रंग के आधार पे भी हो सकता है कि ये काला है, मैं गोरा हूँ तो मैं ज़्यादा इससे सही हूँ। ये इनकम के आधार पे भी हो सकता है, ये गरीब है, मैं अमीर हूँ, मैं इससे सुपीरियर हूँ। ये किसी आधार पर भी हो सकता है, लिंग के आधार पर भी हो सकता है, ये महिला है, मैं पुरुष हूँ तो मैं इससे पावरफुल हूँ। तो अलग अलग तरह की जब भिन्नताएं आ जाती हैं तो वो उसको डिस्क्रिमिनेशन की ओर लेके चली जाती हैं। अब यूपीएससी का जो सिलेबस है उसमें है भारतीय समाज की मुख्य विशेषताएं और भारत की विविधता। तो ये जो सेकंड चैप्टर है जीएस के पेपर फर्स्ट में अपना रोल निभाएगा। भारत की विविधता ये टॉपिक है इसका सिलेबस का, और भारतीय समाज की मुख्य विशेषताएं। तो भारतीय समाज की मुख्य विशेषताएं में ये भी एक विशेषता है भारत की विविधता। लेकिन विविधता में जब ऊंच नीच की भावना आ जाए तो ये नुकसानदेह हो जाती है भारत के लिए या लोगों के लिए। विविधता हमें भेदभाव की ओर ले जाती है। हमारे अंदर विविधताएं हैं रंग को लेके, भाषाओं को लेके, और हमारे धर्मों को लेके, हमारे विश्वास को लेके, खान पीन को लेके, पहनने ओढ़ने को लेके, हमारे दिनचर्या को लेके बहुत सारी चीज़ों में विभिन्नताएं हैं या विविधताएं हैं कह सकते हैं। लेकिन ये विविधता वही चीज़ है जब किसी को दूसरे को कमज़ोर और अपने आप को सुपीरियर दिखाने लग जाए तो ये भेदभाव की तरफ ले जाती है।
जब हम किसी कोई कमी वाले बंदे को देखते हैं या विकलांग व्यक्ति को देखते हैं तो हम उससे घिन कर सकते हैं, हम उससे नफ़रत कर सकते हैं, तो वो हमें भेदभाव की तरफ ले जाता है। जब हम एक व्यक्ति को देखते हैं और उससे कंपेयर करते हैं अपने पैसे को और उसके पैसे को और उसको कम पाते हैं, तो हम उसको ये हमें भेदभाव की तरफ ले जाता है। जब हम एक लैंग्वेज से दूसरे लैंग्वेज वाले को देखते हैं, अगर मैं हिंदी वाला हूँ और मैं कन्नड़ वाले को देखूँगा तो मैं उससे भेदभाव करूँगा क्योंकि मुझे वो समझ नहीं आएगी, तो ये वजह हो सकती है उससे भेदभाव करने की। अगर कोई पुरुष महिला होने के नाते उससे भेदभाव करता है किसी तरह का, तो वो निगेटिव होता है। तो ये विविधताएँ तो हैं, लेकिन ये भेदभाव की तरफ ले जाती हैं। अलग अलग पहनावे, अलग अलग व्यक्ति को, उनकी सोच, उनके खान पान, ये विविधता होते हुए भी हम विभिन्नता की तरफ चले जाते हैं। <clears throat> अब जैसे ही हमें भिन्न लोग दिखते हैं, अलग अलग टाइप के लोग दिखते हैं, मान लो हमें कोई विकलांग व्यक्ति दिख गया, दिव्यांग व्यक्ति, हम उसको छेड़ना स्टार्ट कर देते हैं। कोई अलग कलर का व्यक्ति दिख गया या कोई इस तरह का व्यक्ति दिख गया जो नॉर्मली नहीं मिलता है कहीं, छोटे कद का व्यक्ति दिख गया मान लो, हम उसको छेड़ना स्टार्ट कर देते हैं, हम उस पर हंसना स्टार्ट कर देते हैं। बहुत छोटे कद का कोई व्यक्ति मिलेगा, हम उसको छेड़ेंगे, छेड़ छेड़ना शुरू कर देते हैं, हम उस पर हंसना शुरू कर देते हैं, उसकी मजाक बनाना स्टार्ट कर देते हैं। कोई सपोज करो कम बुद्धिमान व्यक्ति मिल गया, बुद्धिमान तो सभी होते हैं, हो सकता उसका जो इंटरेस्ट है वो उस चीज़ में ना हो, हो सकता तुम पढ़ने में अच्छे हो, दूसरा पढ़ने में अच्छा ना हो, तो तुम उस पर हंसना स्टार्ट कर दोगे, उसको छोड़ दोगे। अगर कोई तुम्हारी तरह का नहीं होगा तो। तुम्हारा एक लेवल है क्लास में, अगर वो उस लेवल का नहीं होगा तो छोड़ दोगे। हो सकता उसका दिमाग किसी और चीज़ में चलता हो जिसमें तुम्हारा ना चलता हो, लेकिन तुम तुम जो सिर्फ एक पैमाना बना चुके हो कि जो पढ़ने में होशियार होगा वही होशियार या बुद्धिमान होता है। हो सकता वो गेम्स में अच्छा हो, हो सकता वो किसी रिसर्च में अच्छा हो, लेकिन तुमने एक पैमाना बना लिया कि दो किताबों में अच्छा होगा, जो नंबर अच्छे लेके आएगा वही बुद्धिमान है, तो तुम उसको छोड़ दोगे, अपने ग्रुप से बाहर कर दोगे। तो जो अलग अलग तरह के लोग हमें दिखते हैं, हम उनको टीज करते हैं, उन पर लाफ करते हैं, उनको उनको एक्सक्लूड कर देते हैं, उनको छेड़ते हैं, हंसते हंसने लगते हैं, उनको छोड़ देते हैं। और इसी तरह से जन्म होता है डिस्क्रिमिनेशन का, भेदभाव का। किसी को छेड़ना ये उसके साथ भेदभाव है, उस पर हंसना उसके साथ भेदभाव है। किसी पे हंसना और किसी के साथ हंसना दोनों चीज़ों में फ़र्क है। किसी के साथ हंसी मजाक ये पॉजिटिव है, किसी के ऊपर हंसना ये निगेटिव होता है, उसको चोट लगती है। डाइवर्सिटी भेदभाव की तरफ जा रही है इसी तरह से। जैसे कुछ लोग मान बैठते हैं कि इंग्लिश लैंग्वेज अच्छे पढ़े लिखों की लैंग्वेज है या वो सभ्य लोगों की लैंग्वेज है। तो जब वो इंग्लिश को सुपीरियर मान बैठते हैं तो बाकी लैंग्वेजों को इन्फीरियर मान, मानते हैं। अगर कोई उनके सामने हिंदी बोलने वाला आ जाएगा तो उनको वो कम समझेंगे। कोई उनके सामने मान लो बिहारी लैंग्वेज बोलने वाला आ जाएगा या उड़िया लैंग्वेज बोलने वाला आ जाएगा, बंगाली लैंग्वेज बोलने वाला आ जाएगा, तो वो उसको अपने से कमतर समझेंगे, क्योंकि वो मान चुके हैं कि इंग्लिश बोलने वाला ही सभ्य हो सकता है या पढ़ा लिखा हो सकता है। तो भाषा के आधार पर भी भेदभाव हो सकता है, रंग के आधार पर भेदभाव हो सकता है, पूरी दुनिया में, या लिंग के आधार पर भेदभाव हो सकता है। किसी घर में कहीं लड़की पैदा हो गई तो उन लोगों के चेहरे मुरझा जाते हैं अगर वो इस चीज़ को मानते हैं तो, कि लड़की से अच्छा लड़का है, लड़का घर का चिराग है, इस टाइप की जो सोच लोगों की होती है। तो इससे भी जो है भिन्नता आती है, भेदभाव आता है। ये लिंग के आधार पे भेदभाव हो जाएगा, खाने पीने के आधार पे भेदभाव। अगर तुम मान लो मांस खाना पसंद नहीं करते और दूसरा बंदा मांस खाता है तो तुम उसको जो है गलत निगाह से देखते हो या इन्फीरियर निगाह से देखते हो कि कत्ल करके आ रहा है ये वो, इस टाइप से। कोई अगर मांस खाता है तो वो तुम लोगों को, मान लो तुम मांस नहीं खाते हो तो तुम्हें वो ऐसा कर सकता है कि कमतर नज़र से देखे, ये बोल सकता है कि क्या घास फूस खाते रहते हो। तो ये डिपेंड करता है कि हम किस चीज़ को सही मान चुके हैं और फिर हम उसको सिद्ध करने पे लग जाते हैं कि ये सही है और वो गलत है। जिस चीज़ को हम सही मान बैठते हैं अंदर से, हम उसके लिए आ, एक तरह से लड़ते हैं, उसके लिए उसको सही सिद्ध करने के लिए लड़ते हैं। तो अगर हम लड़के की पैदाइश को अच्छा मानते हैं तो हम लड़कों के फ़ायदे गिनाएंगे, लड़कियों को हम अच्छा नहीं मानेंगे। अगर हम इंग्लिश को अच्छा मानते हैं तो बाकी लैंग्वेजेस को कमतर दिखाएंगे। अगर हम नॉन वेज खाना पसंद करते हैं तो वेजिटेरियन को कमतर दिखाएंगे। अगर हम वेजिटेरियन खाना पसंद करते हैं तो नॉन वेज वालों को कम दिखाएंगे या उनको डिस्क्रिमि उनके उनका डिस्क्रिमिनेशन करेंगे, उनके साथ भेदभाव करेंगे। कोई अगर पता लग जाए कि ये मांस खाने वाला है तो हम उससे दूर भागेंगे। जैसे कई बार ऐसा होता है कि कोई अगर पता लग जाए कि ये मांस खाता है तो लोग उसको कमरे नहीं देते अपने रेंट पे। तो बहुत सारी तरह से डिस्क्रिमिनेशन होता है, भेदभाव होता है। और भी तरीके हो सकते हैं, धर्म के आधार पर डिस्क्रिमिनेशन, बहुत सारे केसेस मिल जाएंगे कि फलां ये खास धर्म के लोगों को कमरा हम किराए पे नहीं देंगे, तो ये क्या है, भेदभाव है, धर्म के आधार पर भेदभाव है। तो अलग अलग तरीके से भेदभाव हो सकते हैं, जाति, धर्म, एरिया, कलर, जितने भी हैं ये भेदभाव हो सकते हैं। अब इसमें इस लेक्चर में हमें अंतर और पूर्वाग्रह पता लगेगा, एक दूसरे में अंतर कैसे करते हैं हम और क्या पूर्वाग्रह बना लेते हैं किसी को लेके, और स्टीरियोटाइप बन जाते हैं हम किसी को भी लेके। मान लो ये एग्जांपल ले लें कि भाई फला जाति के या किसी खास जाति के लोग हैं तो गंदे ही रहते होंगे, किसी खास जाति के लोग हैं तो आतंकवादी होते होंगे, लड़ाई झगड़े करने वाले होते होंगे, किसी खास जाति के लोग हैं तो पढ़ते ही नहीं होंगे, अपने बच्चों को पढ़ाते ही नहीं होंगे, तो हम स्टीरियोटाइप बन जाते हैं। असमानता और भेदभाव को समझेंगे इसमें, असमानता कैसे आती है, भेदभाव कैसे आता है। जब हमने पिछले वाले चैप्टर में पढ़ा था समीर वन और समीर दो की कहानी, तो एक पढ़ा लिखा था, एक अनपढ़ था यानी कम पढ़ा लिखा था, एक इंग्लिश मीडियम से पढ़ा था, एक हिंदी जानता था, एक अमीर था, एक गरीब था, एक हिंदू था, एक मुस्लिम था। तो उसमें क्या हुआ था, असमानता भी आ गई थी बीच में।
भेदभाव तो था, भेदभाव तो नहीं था, असमानता आ गई थी उनमें। डाइवर्सिटी तो थी, एक हिंदी जानता था, एक इंग्लिश जानता था, फिर भी दोस्त बन गए। एक मुस्लिम था, एक हिंदू था, फिर भी दोस्त बन गए। एक हिंदी बोल सकता था, एक इंग्लिश बोल सकता था, फिर भी दोस्त बन गए। तो बहुत सारी उनमें भेदभाव थे, आ, मतलब डाइवर्सिटी थी, लेकिन फिर भी वो दोस्त बन गए। लेकिन जहाँ उनकी गरीबी और अमीरी आई तो वो असमानता हो गई उनके बीच में। एक के पास टाइम था, एक के पास पैसा था, संसाधन थे कि वो इंग्लिश मीडियम स्कूल में अच्छे स्कूल में पढ़ पाया। एक के पास संसाधन नहीं थी, वो अच्छे स्कूल में नहीं पढ़ पाया, तो ये असमानता थी उनमें। बी आर अंबेडकर की कहानी इसमें पढ़ेंगे, जब वो अपने पापा से मिलने के लिए रेलवे स्टेशन गए और उनके पास जाना था, तो जैसे ही स्टेशन मास्टर को पता लगा कि ये S C S T S C caste के लोग हैं, तो वो उनसे मुंह बनाकर दूर चला गया। पहले जबकि वो उनकी खबर ले रहा था कि बताओ तुम्हारे लिए मैं तांगा गाड़ी या बैलगाड़ी टाइप का इंतजाम कराऊं और तुम चले जाना, लेकिन जैसे ही पता चला कि महार जाति के हैं तो वो उसके चेहरे पर जो है, स्टेशन मास्टर के चेहरे पर नफ़रत साफ झलक गई और फिर बाद में उनको उसने हेल्प नहीं किया। असमानता के लिए क्या प्रयास किए जाएंगे, क्या किए जाते हैं, उसके बारे में इसमें हम पढ़ने वाले हैं। हमें क्या बनाता है और हम क्या हैं। <clears throat> हमें बनाने वाली चीज़ें क्या हैं, हमारे जो नेचर्स हैं। जैसे हमने आ, हम मान लो किसी खास धर्म में पैदा हो गए, ये हमने खुद नहीं चूज किया था, ये हमने खुद चुना नहीं था, ये हम ऑटोमेटिक पैदा हुए हैं, हमने इसको कुछ भी नहीं चुना था। लेकिन जब हम उस घर में पैदा हो गए या उस धर्म में पैदा हो गए, तो अब उसके बाद हम क्या हैं ये हमारे हाथ में है। किसी धर्म में पैदा होना, किसी घर में पैदा होना, किसी जाति में पैदा होना, ये हमारे हाथ में नहीं है। लेकिन अब हम क्या हैं ये हमारे हाथ में है। हमारी सोच किससे कैसी डेवलप हुई है, हमारा रहन सहन कैसा डेवलप हुआ है, हम कितने सफाई पसंद हैं, हम कितने इंसानियत पसंद है, ये हमारे हाथ में। तो हम क्या हैं, ये डिफरेंस और प्रिजुडाइज हमारे बीच में आ जाते हैं कि हमें क्या बन हमें क्या बनाता है और हम क्या बन गए हैं, क्या हैं। अब भारत में कई तरह की विविधताएं हैं। आठ प्रमुख धर्म भारत में हैं और सोलह सौ से ज़्यादा भाषाएं बोली जाती हैं, सौ से ज़्यादा डांस किए जाते हैं भारत में। इस तरह की विभिन्नताएं हैं। आठ प्रमुख धर्म, उन धर्मों में भी अलग अलग जातियाँ, वो सारे लोग भारत में रहते हैं। सोलह सौ अलग अलग भाषाएं बोली जा रही हैं, वो सारे लोग साथ में भारत में रहते हैं। अब ये सौ से ज़्यादा लोग नृत्य करते हैं। वैसे उनकी सबकी जो वर्शिप की पद्धति है, उनकी जो पूजा पद्धति है वो अलग है, उनके खाने पीने अलग हैं, पहनने ओढ़ने के तरीके अलग हैं, उनके बोलचाल के सलीके अलग हैं। तो अलग अलग तरह के लोग हैं भारत में रह रहे हैं और यही भारत की डाइवर्सिटी है, यही भारत का जो है मतलब डाइवर्सिटी या विविधता है। इसी विविधता में एकता है भारत के अंदर। हम अलग अलग धर्मों को मानते हैं फिर भी इंडियन हैं, अलग अलग खान पीन, अलग अलग भाषाएं बोलते हैं फिर भी इंडियन हैं। लेकिन ये विविधता अगर असमानता पे पहुंच जाए तो वहाँ पर गड़बड़ हो जानी शुरू हो जाती है।
When diversity is not celebrated, भिन्न लोग दिखे, अजीब और अपरिचित लगे। हो सकता कोई दाढ़ी वाला दिखा, हमसे अलग दिख रहा है, हम उसको अपने से अलग मान के बैठें और उसके साथ वैसा व्यवहार ना करें वैसे जैसे कि हम नॉर्मली सबके साथ करते हैं, वो हमसे अलग दिख रहा है। कोई हमें दिव्यांग दिखा, हम उसके साथ अलग तरह का व्यवहार करने लग जाएं, नॉर्मल बच्चों की तरह व्यवहार ना करें। तो जैसे ही हमें कोई अलग या अजीब या अपरिचित दिखता है हम उसको अलग मान बैठते हैं। मतभेदों के आधार पर दृष्टिकोण और राय बना लेते हैं। हमारे मतभेद हो सकते हैं किसी जाति के लोग से, किसी व्यक्ति से भी हमारे मतभेद हो सकते हैं, और मतभेद के आधार पर ही हम उस पर राय बना लेते हैं कि फला धर्म के लोग हैं, अगर ऐसा है तो पानी थूक के पिलाते होंगे, फला धर्म के लोग हैं, गंदे रहते हैं, सफाई नहीं करते हैं। तो हम पहले से ही उनको उन जो है अपने मतभेदों के आधार पर दृष्टिकोण बना लेते हैं कि ये ऐसे होंगे या इस तरह से होंगे। ओपिनियन अबाउट या किसी के बारे में राय बना लेते हैं, जैसे ग्रामीण लोगों के बारे में और शहरी लोगों के बारे में हमारी राय बन जाती है। गांव वाले लोग हैं, कृषि पे ज़्यादा आश्रित रहते हैं, ये हमारी राय बन सकती है। आ, कम पढ़े लिखे होते हैं, ये राय बन सकती है। गंदे रहते हैं, ये राय बन सकती है। या ये कहते हैं कट्टर होते हैं, ये राय बन सकती है। तो बहुत सारी राय हम गांव वाले लोगों के बारे में बना सकते हैं। गांव वाले लोग शहर वालों के बारे में राय बना सकते हैं। शहर के लोग आलसी होते हैं, कम काम करते हैं, घर में ज़्यादा रहते हैं, ज़्यादा मिलनसार नहीं होते हैं, मेहमान नवाजी नहीं करते हैं, पढ़े लिखे ज़्यादा होते हैं, इंग्लिश बोलते हैं या नौकरी करते हैं, इस टाइप के कुछ भी हम उसके उनके बारे में बना सकते हैं। तो ये हमने पहले ही राय बना ली होती है, सेट कर ली होती है। अब एक होता है प्रिजुडाइस यानी पक्षपात, अन्य लोगों को नकारात्मक रूप से जज करना, उन्हें निम्न समझना। अब हम पक्षपात पे आ जाते हैं। कुछ लोग हमें दिखे किसी खास, ये हमारे दिमाग के ऊपर डिपेंड करता है, किसी खास धर्म वालों को हम उनके साथ पक्षपात करने लग जाएं कि इस धर्म का है तो उनके लिए सुविधाएं कम होंगी, इस धर्म का है तो उनके लिए ज़्यादा होंगी। किसी खास जाति के लिए हो सकता है, एक ही धर्म में कुछ खास जाति के लिए कि ये जाति ऊंची है, ये नीची है। तो जैसे दलितों को हम मंदिर में प्रवेश नहीं करने देंगे, ये नीची जाति के लोग हैं, इनको हम जो सार्वजनिक जगह के नल वगैरह हैं उनसे पानी पीने नहीं देंगे, ये नीची जाति के लोग हैं, ये हमारे घड़े से पानी नहीं पी सकते हैं, ये घोड़ी पे बैठ के अपनी बारात नहीं ले जा सकते इनके दूल्हे। तो अलग अलग तरह का है, हम पक्षपात करने लग जाते हैं कि ये बंदा है तो इसके पक्ष में हम नहीं बोलेंगे क्योंकि ये खास जाति से है, मैं इसके पक्ष में बोलूँगा क्योंकि ये खास जाति से है। तो हमारे अंदर पक्षपात आ जाता है। किसी को हम नकारात्मक रूप से जज कर जाते हैं, ये लोग अच्छे नहीं होते हैं, गंदे होते हैं, ये लोग आ, मतलब हमारी सेवा के लिए बने, हमारे कूड़े उठाने के लिए बने, तो उनमें नकारात्मक रूप से हम जज कर जाते हैं। अब अगर किसी को एग्जाम्पल के तौर पे किसी को लगे कि अंग्रेजी अच्छी भाषा होती है, तो अब अंग्रेजी के साथ लड़ेगा वो, दूसरी भाषाओं को नीचा दिखाने की कोशिश करेगा।
अब जब भी उसे अंग्रेज, अंग्रेजी बोलने वाले के अलावा दूसरी भाषाओं के लोग मिलेंगे, उनको वो सम्मान देगा ही नहीं, उनको वो इज्जत नहीं देगा। अंग्रेजी के अलावा अगर हिंदी वाले मिल जाएं या मान लो बंगाल, बंगाली वाले मिल जाएं तो उनको वो इज्जत नहीं देगा, वो उसे पसंद नहीं आएंगे, वो क्योंकि वो सोच बैठा है कि इंग्लिश बोलने वाले ही शिक्षित होते हैं या सभ्य होते हैं। अगर वो ये मान ले कि पैंट शर्ट पहनने वाले या कोट पैंट पहनने वाले ही सभ्य होते हैं, तो जब उसको लुंगी वाला कोई दिखेगा, कुर्ते पजामे वाला दिखेगा, तो वो उससे नफरत कर सकता है, उसको सम्मान नहीं देगा, क्योंकि वो उसके कल्चर से मैच नहीं कर रहा है। तो ये हम मान बैठते हैं। जैसे प्रिजुडाइज इन वेरियस थिंग्स, धर्म में विश्वास के हिसाब से, त्वचा के रंग के हिसाब से, क्षेत्र के हिसाब से, लहजे के हिसाब से हम किसी से भेदभाव कर सकते हैं। वो खास धर्म में विश्वास करता है, मेरा धर्म ऊंचा है, मैं सही हूँ। इसके त्वचा का रंग काला है, मैं गोरा हूँ, मैं सही हूँ, मैं सुपीरियर हूँ। ये एक खास क्षेत्र से आता है, वहाँ पर चोरी चकारी ज़्यादा होती रहती, ये भी चोर होगा, मेरा क्षेत्र अच्छा है, मैं ऐसा नहीं हूँ, मैं सुपीरियर हूँ। इसका बोलने का लहजा खड़ा है, खड़ी बोली बोलता है, ये फूहड़ है, गांव से आया है, मेरी लैंग्वेज से इसकी लैंग्वेज मैच नहीं करती, मैं सही हूँ, ये गलत हूँ, तो गलत है। तो ये हम धर्म के आधार पे, त्वचा के आधार पे, क्षेत्र या लहजे के आधार पे, बोलचाल के आधार पे उनसे हम ये सारे जो डिफरेंसेज हैं वो बना लेते हैं। अब ये जो कुछ इसमें दिया, दिया है, इसमें कुछ ये एग्जाम्पल दिए हैं, इनसे हम स्टीरियोटाइप बन जाते हैं किसी के बारे में। हम जैसे ही मानते हैं कोई अच्छा व्यवहार कर रहा है तो हम सोच लेते हैं कि लड़कियां अच्छा व्यवहार करती हैं, ये लड़की क्वालिटी है। मृदुभाषी और सज्जन है अगर कोई, सॉफ्ट स्पोकन और जेंटल है, यानी कि लड़की होगी, लड़के थोड़ा हार्ड बोलते हैं। शारीरिक रूप से मजबूत है तो लड़का होगा, ये शारीरिक रूप से मजबूत होते हैं, लड़कियां कमज़ोर होती हैं। बदमाशी कौन करते हैं? लड़के करते हैं। डांस और पेंटिंग में अच्छा कौन होता है? लड़कियां होती हैं। ये सब हमारा क्या है, पहले से ही हमने इनको मान रखा है। नहीं रोते कौन? लड़के। जब कभी कोई लड़का अगर रो भी जाए तो उसको एग्जाम्पल भी ये दिया जाता है, क्या लड़कियों की तरह रो रहा है, तो हम पहले ही मान चुके हैं, ये हम एज्यूम कर चुके हैं कि लड़के नहीं रोते, लड़कियां ही रोती हैं। रावड़ी कौन होते हैं? लड़के, ये हम मान, मान बैठे पहले ही। खेल में अच्छे कौन होते हैं? लड़के। खाना पकाने में अच्छे कौन होते हैं? लड़कियां। तो ये हमारे सब स्टीरियोटाइप हमारे पहले से ही बने हुए हैं और बहुत टाइम से चले आ रहे हैं समाज में। सारी जितनी भी स्टीरियोटाइप चल रही आ रही है, हम इसको सब मानते हैं। ये बुक में भी दिया हुआ है एनसीईआरटी की, वहाँ से भी देख लेना आप। स्टीरियोटाइप या रूढ़ियाँ, जब एक गलत विचार या विश्वास का उपयोग किया जाता है एक छवि बनाने में। बहुत दिनों से चला आता है कोई विश्वास, लड़कियाँ रोती ज़्यादा हैं, लड़कियाँ रोती ज़्यादा हैं, बोलती ज़्यादा हैं, और लड़के नहीं रोते हैं, लड़के स्ट्रोंग होते हैं। तो ये एक ज़माने से चला आ रहा है, रूढ़ियाँ चली आ रही हैं और इस पर हम विश्वास कर बैठे हैं, इसी, इसी को कहते हैं स्टीरियोटाइप।
जैसे पर्टिकुलर कंट्री के लोग स्टिंगी होंगे, पर्टिकुलर रेस के लोग लेजी होंगे, पर्टिकुलर रिलीजन के लोग क्रिमिनल होंगे, पर्टिकुलर बैकग्राउंड के लोग डम्ब होंगे, ये हम पहले ही मान चुके हैं। पर्टिकुलर कोई धर्म है, कोई ख़ास देश है, अगर कोई पर्टिकुलर धर्म है तो उसी के लोग अपराधी होंगे, आतंकवादी होंगे, ये हम मान चुके हैं कि एक विशेष धर्म है उसके लोग आतंकवादी अपराधी होते हैं। विशेष पृष्ठभूमि से जो लोग आते हैं वो मूर्ख होते हैं, इस, इस एरिया से, इस गांव से जो लोग आएंगे वो मूर्ख होते हैं, ये हम पहले से ही मान लेते हैं। विशेष रेस के लो-, लोग हैं वो आलसी होते हैं, या मान लो ये मान बैठे कि हम शहर के लोग आलसी होते हैं, या ख़ास किसी देश के लोग कंजूस होते हैं, तो ये सब क्या है हमारे स्टीरियोटाइप हैं, पहले ही हम उसके बारे में बना लेते हैं रूढ़ियाँ। सामान्य रूढ़ियाँ हमारी हैं विकलांगों के लिए। विकलांगों को हम इज्जत नहीं देते हैं कि ये किसी काम के नहीं हैं, या मान लो इनसे कुछ चेंज ऐसा होने वाला नहीं है तो हम उसको इग्नोर कर देते हैं। People say all sorts of things, ये अलग-अलग विकलांग के एग्जाम्पल दिए हुए हैं बुक्स में। You look so difference, कोई इनको आके बोलता है, जैसे कहीं तुम्हें कोई अलग टाइप का व्यक्ति दिख जाएगा, मान लो उसके अंदर कोई कमी है, दिव्यांग व्यक्ति है, तो सारे लोग उसकी तरफ को देख रहे होते हैं। कोई ज़्यादा काला व्यक्ति दिख जाए, सारे लोग उसकी तरफ को दिख रहे हैं। अ, कुछ इस टाइप उसके अंदर कुछ अलग चीज़ है तो सारे लोग उसको देखते हैं, तो उसको अनकंफर्टेबल फील होता है। तो ऐसी कंडीशन हमारी बन जाती है। अब चैलेंजेस या प्रॉब्लम्स इन क्रिएटिंग स्टीरियोटाइप्स, जो स्टीरियोटाइप क्रिएट होते हैं उसमें प्रॉब्लम क्या आती है, चैलेंजेस क्या आते हैं। हमें प्रत्येक व्यक्ति को एक अद्वितीय व्यक्ति के रूप में देखने से रोकता है। अब हमने अगर किसी को देखा कि उसकी टांगें ख़राब हैं, विकलांग है, दिव्यांग है, तो हम उसको अलग नज़रिए से देखते हैं। लेकिन वहीं पर अगर हम एक लड़की ईरा सिंघल का एग्जाम्पल लें तो ईरा सिंघल की दोनों टांगें मतलब कमज़ोर हैं, वो भी दिव्यांग लड़की है, लेकिन उसने आईएएस टॉप किया था। तो अगर हम उनको दूसरी क्वालिटी से देखें तो उनके अंदर भी आत्मविश्वास आ सकता है, लेकिन हम उनके आत्मविश्वास को तोड़ देते हैं। हाँ, हो सकता है उनकी टांगों में कमी है, लेकिन दिमाग में कमी है ये भी ज़रूरी नहीं है। वो एक अच्छे प्रशासक बनते हैं, बन सकते हैं, अच्छे इंसान बन, अच्छे बिजनेसमैन भी बन सकते हैं। बड़ी संख्या में लोगों को श्रेणी में फिट कर देते हैं, ये उस कैटेगरी का है, ये उस कैटेगरी का है, ये उस कैटेगरी का है, उनको श्रेणी में एकदम फिट कर देते हैं। हम उन, हमें कुछ खास काम करने से रोक देते हैं वो अ, अलग कुछ डूइंग क्रिएटिंग थिंग्स, इनको हम हमारी जो बातें हैं उनको इस काम से रोक देती है। इनइक्वालिटी एंड डिस्क्रिमिनेशन, भेदभाव कब आता है? किसी के साथ गलत या अलग तरह से व्यवहार किया जाता है, यही भेदभाव है। जो मैं अपने लिए पसंद करता हूँ वही दूसरे के लिए पसंद कर रहा हूँ तो वो भेदभाव नहीं है, ये इक्वालिटी है। लेकिन जो मैं अपने लिए पसंद कर रहा हूँ उससे दूसरी चीज़ दूसरे के लिए पसंद कर रहा हूँ या उससे नीची चीज़ दूसरे के लिए पसंद कर रहा हूँ, ये भेदभाव है।
जब मेरे घर कोई आ रहा है तो मैं उसी के साथ बैठ के या तो कप में चाय पी रहा हूँ या अपने स्टील के गिलास में चाय पी रहा हूँ, लेकिन सामने वाले को उसको चाय ऑफ़र कर रहा हूँ मैं डिस्पोजल गिलास में, तो ये भेदभाव है। किसी के साथ मैं वैसा व्यवहार नहीं कर रहा हूँ जैसा खुद के साथ कर रहा हूँ। या तो मैं भी डिस्पोजल में पीऊँ, वो भी डिस्पोजल में पिए, दोनों एक जैसे हो गए, लेकिन मैं कप में पी रहा हूँ अपने घर में और उसको डिस्पोजल में पिला रहा हूँ, ये भेदभाव है। जब लोग पूर्वाग्रह या रूढ़ियों पर कार्य करते हैं, ये भी भेदभाव है। मैंने मान लिया कि ये लोग जब हमारे घर आएंगे तो हमें इनको जो है कांच के गिलास में पानी पिलाना है, जब ये वाले लोग आएंगे तो उनको डिस्पोजल में पिलाना है, और जब ये खास धर्म के या खास जगह के लोग आएंगे तो उनको अपने जैसे बर्तनों में पिलाना है। हमने पूर्वाग्रह बना लिए, हमने एक पर्टिकुलर धर्म के मामले में मान लो पूर्वाग्रह बना लिया कि इनके घर का नहीं खाना चाहिए, इनका हर चीज़ में जो है मांस होता है या हर बर्तन में मांस बनता है, या इनके घर का पानी नहीं पीना चाहिए, थूक के पानी पिलाते हैं। बहुत सारे हम स्टीरियोटाइप हो जाएंगे, रूढ़िवादी हमारी चीज़ आ जाएंगी, या हम पूर्वाग्रह से ग्रसित हो जाएंगे। जैसे मुस्लिम्स के बारे में पूर्वाग्रह है कि ये अपनी बच्चियों को नहीं पढ़ाते हैं, खासतौर से लड़कियों को नहीं पढ़ाते हैं, महिलाओं पर अत्याचार करते हैं, घर में बंद करके रखते हैं, और बहुत सारी चीज़ स्टीरियोटाइप हो सकते हैं या उनके बारे में पूर्वाग्रह हो सकते हैं, जबकि हमने वो देखे हुए नहीं होते अपनी आंखों से, लेकिन हम दूसरों के सुने सुनाए पूर्वाग्रह बना लेते हैं। पूर्वाग्रह जब आता है, रूढ़ियाँ आती हैं तो विभाजन होता है, और जब विभाजन होगा तो फिर भेदभाव होगा। जब हमने पूर्वाग्रह किसी के बारे में अपना लिया कि खास धर्म के लोग इस टाइप के होते हैं, दूसरे खास धर्म के लोग इस टाइप के होते हैं, तो अब हम उनसे विभाजित होना शुरू कर देंगे, उनसे अलग रहना शुरू कर देंगे। जब कोई मुस्लिम लड़का या मान लो कोई यूपी का लड़का या हरियाणा का लड़का कहीं रूम लेने के लिए जाता है, उसको रूम नहीं दिया जाएगा, उससे क्या होगा, विभाजन होगा। जब हम लोगों से दूर हटेंगे तो हम उनको समझेंगे कैसे? जब हम अगर उनको रूम दे देते अपने घर में तो हमें समझ आया था कि बाकी ये लोग ऐसे होते हैं या जो हमने सुना है वो वो सही है। तो अगर रूम नहीं दिया तो वो हमारी रूढ़ी जो है बनी रहेगी, वो पूर्वाग्रह बना रहेगा, क्योंकि हम उनको जानेंगे नहीं। तो इससे आता है विभाजन, और जब विभाजन होगा तो भेदभाव आ जाएगा। तुम रूम लेने जाओगे तुम्हें एक बार हाँ हो जाएगी, लेकिन जब तुम्हारे बारे में पता लगेगा कि तुम हरियाणा से हो या यूपी से हो तो तुम्हें रूम नहीं मिलेगा। फिर उसके बाद तुम्हारे दिमाग में भी आएगा कि इसने हमें रूम इसलिए नहीं दिया क्योंकि हम यूपी से हैं। अब विभाजन स्टार्ट हो जाएगा दोनों साइड में। तो विभाजन भेदभाव को लाता है। किसी खास धर्म से तुम हो, तुम्हें उसकी वजह से कमरा नहीं मिला, तो अब तुम्हारे दिमाग में भी आ जाएगा कि ये लोग हमसे नफरत करते हैं। कल अगर इनको तुम्हारे यहाँ जाओगा ज़रूरत पड़ेगी तो तुम भी उसका बदला लोगे, तो इससे आएगा भेदभाव। यहाँ से शुरुआत होती है विभाजन की से। अब डिस्क्रिमिनेशन के बेस क्या हो सकते हैं? भाषा के आधार पर हम किसी से डिस्क्रिमिनेशन कर सकते हैं, भेदभाव कर सकते हैं, धर्म के आधार पर कर सकते हैं, रीति रिवाजों के आधार पर, आर्थिक पृष्ठभूमि के आधार पर कर सकते हैं। कोई अलग भाषा बोलने वाला मिल गया तो हम उसको समझ नहीं पाते हैं और खुद को समझा नहीं पाते हैं, तो उससे हमारा दिल नहीं मिल पाता है, हमारे विचार नहीं मिल पाते हैं। खास धर्म का व्यक्ति आएगा, हम उसको बोलेंगे ये तो आतंकवादी है, हम इसको रूम नहीं देंगे, हम इससे बात नहीं करेंगे, अलग अलग रहेंगे, तो भेदभाव होगा। कुछ अलग अलग रीति रिवाजों वाले लोग हैं, वो हमें पसंद नहीं होंगे, हमें अपने रीति रिवाज पसंद हैं तो हम उनसे नहीं साथ में मिलेंगे।
आर्थिक पृष्ठभूमि, अगर कोई हमसे कमज़ोर आर्थिक पृष्ठभूमि का आएगा हम उसके साथ बात नहीं करेंगे, तो इनसे क्या होता है, डिस्क्रिमिनेशन पैदा होता है, एक ग्रुप ग्रुप बन जाते हैं। गरीब होगा कोई, अगर इकोनॉमिक इनइक्वालिटी आएगी तो कोई व्यक्ति गरीब होगा, उसके पास संसाधनों की कमी होगी, संसाधनों की कमी होगी तो बुनियादी ज़रूरतों की पूरी नहीं कर पाएगा वो। मान लो तुम किसी क्लास में हो, एक स्टूडेंट तुम्हारे क्लास में है, उसके पास जो ज़रूरती बुनियादी चीज़ें हैं वो भी नहीं है, तो तुम उसके साथ बैठना पसंद नहीं करोगे अगर तुम्हारे मन में डिस्क्रिमिनेशन है तो। उसके पास महंगे शूज़ नहीं है, तुम्हारे पास महंगे शूज़ हैं। उसके पास बस्ते में पूरी किताबें नहीं हैं, तुम्हारे पूरी किताबें हैं। तुम्हारी ड्रेस ड्रेस ज़्यादा नीट और क्लीन है, उसकी कम पुरानी ड्रेस है। तुम स्कूल में आके ज़्यादा अच्छा खर्च कर लेते हो खाने पीने, वो नहीं करता है। तो इससे क्या होता है, तुम्हारे बीच में डिस्क्रिमिनेशन पैदा होना शुरू हो जाता है अगर तुम उस चीज़ पे ध्यान दोगे तो। अब हम किसी की संस्कृति को मूल्यवान नहीं मानते। मान लो कि हम ऊंची जाति के हैं, दूसरा व्यक्ति नीची जाति का है, हम बोलते हैं इनकी संस्कृति मूल्यवान नहीं है, ऐ वही है, तो उसको हम मूल्यवान नहीं मानते और भेदभाव शुरू हो जाता है। अब हमारे दिमाग में जो सबसे ज़्यादा चलने वाली चीज़ है भारतीय मुसलमान को लेके, शिक्षा, गरीबी, स्टीरियोटाइपिंग, भेदभाव। <clears throat> हम ये मानते हैं भारतीय मुसलमान शिक्षित नहीं होते, वो अपने आप को या अपने बच्चों को एजुकेट नहीं करते हैं। हम ये मान बैठे हैं कि वो जानबूझ के एजुकेट नहीं करते हैं, वो शिक्षित होने पसंद नहीं करते हैं। जबकि जो रिपोर्ट्स हैं वो ये कहती हैं कि शिक्षा की कमी, जो मुस्लिम्स में शिक्षा की कमी है, उसकी वजह उनका कल्चर नहीं है, उनकी गरीबी है उसकी वजह। अगर जहाँ पर उनके संसाधन अच्छे हैं, स्कूल पास में हैं या जिनके पास पैसा है, तो उन लोगों ने अपने बच्चों को खूब खूब पढ़ाया हुआ है, काफ़ी अच्छी शिक्षा दी है। गरीबी, मुस्लिम है तो गरीब है, वो गरीब ही होगा, तो ये स्टीरियोटाइप भी है। जबकि बहुत सारे मुस्लिम अमीर भी हैं, जो अमीर हैं वो अच्छी शिक्षा भी देते हैं अपने बच्चों को। हम उनके बारे में स्टीरियोटाइप हो जाते हैं, ये आतंकवादी होते हैं, ये इस तरह से मार देते हैं, इस तरह से ऐसा कर देते हैं, और उसी के साथ हमारे पास आता है भेदभाव, और यही भेदभाव हमें फिर दूसरी तरफ ले जाता है, नफ़रतों की तरफ भी ले जाता है। On being discriminated against different work, अलग काम करने वालों से हम डिस्क्रिमिनेट हो जाते हैं। ये दूसरा काम करता है, हमारे यहाँ ये काम होता है। मान लो कोई चमड़ा बनाने की फैक्ट्री में काम करता है और हमारे यहाँ सुनार का काम होता है, तो मैं उसको इज्जत नहीं दूंगा, मैं उसको छोटा समझूंगा। Some are valued more, some are valued less, उसको मैं कम वैल्यू दूंगा, अपने काम को ज़्यादा वैल्यू दूंगा। फिर एक कास्ट की वजह से हो जाता है, अपर कास्ट लोअर कास्ट, ये लोअर कास्ट वाला है, ये अपर कास्ट वाला है, मैं भी अपर कास्ट वाला हूँ, तो अपर कास्ट वाले से मेरी दोस्ती हो सकती है, लोअर कास्ट वाले से मेरा कोई मतलब नहीं है। तो इसमें डिस्क्रिमिनेशन आ जाता है। तो कास्ट की वजह से आ सकता है, उनके काम की वजह से आ सकता है। अगर कोई अलग काम कर रहा है, मैं उससे भेदभाव कर सकता हूँ। अगर कोई अलग अलग जाति का है तो मैं उससे भेदभाव कर सकता हूँ। भाषा के आधार पर भी मैं भेदभाव कर सकता हूँ। अब बी आर अंबेडकर की स्टोरी थी, ये बी आर अंबेडकर भारतीय संविधान के पिता के रूप में इनको जाना जाता है, दलितों के सबसे बड़े नेता के रूप में माना जाता है, दलितों के अधिकारों के लिए उन्होंने लड़ाई की थी। अपने समुदाय से पहला व्यक्ति था जिसने स्नातक की उपाधि प्राप्त की थी और बाद में बौद्ध धर्म में परिवर्तित हो गए थे। तो मैंने इनकी कहानी बताई थी। ये रेलवे स्टेशन पे खड़े थे, अपने पापा के पास जाना था, शाम का टाइम हो रहा था, ट्रेन आई नहीं या लेट हो गई और इनको वहाँ परेशान देख के स्टेशन मास्टर आया और इनसे बड़े प्यार से बात की कि बेटा कहाँ जाना है, क्या तुम्हारे लिए घोड़े बैलगाड़ी का इंतजाम करवाऊँ। और ऐसी बातों बातों में पता लगा कि ये महार जाति के लोग हैं और फिर उसके चेहरे का रंग बदल गया स्टेशन मास्टर के और वो वहाँ से चला गया। यानी कि जैसी इनकी जाति सुनी तब इनको ज़्यादा पैसे देने के बावजूद भी इनको गाड़ी नहीं मिली थी, बैलगाड़ी। तो इस टाइप की स्टोरी थी बी आर अंबेडकर की। तो ये क्या है, भेदभाव, डिस्क्रिमिनेशन जाति के आधार पर। Doctor Bhimrao Ambedkar 1891 to 1956 is considered the father of the Indian constitution, भारतीय संविधान के पिता। And he also the best known leader of the Dalit. Doctor Ambedkar fought for the rights of the Dalit community, Dalit community के राइट्स के लिए लड़े थे। He was born into the Mahar caste, Mahar जाति में पैदा हुए थे, विच वॉज कंसीडर्ड अनटचेबल, ये अनटचेबल थे, छुआछूत जाति मानी जाती थी महार जाति महाराष्ट्र की। द महाराज वर पुअर, ये गरीब थे, ओन्ड नो लैंड, इनके पास कोई ज़मीन नहीं थी, and children born to them also had to do the work their parents did. तो जो बच्चे पैदा होते थे वो वही काम करते थे जो उनके पेरेंट्स काम करते थे। They lived in spaces outside the main village and were not allowed into the village. ये गांव के बाहर रहते थे और गांव के गांव के अंदर आना इनको अलाउड नहीं था। तो ये सारी इनके बारे में थी महार जनजाति के बारे में, महार जाति के। स्वतंत्रता संग्राम, संघर्ष और समानता। जब हम स्वतंत्रता संग्राम में जाएंगे तो वहाँ पर सबने बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया था और सबने संघर्ष किया था और सबके बीच समानता थी। तो जब हमारे बीच समानता आती है भाषाओं के, चाहे हमारी भाषाएं अलग अलग हो, कल्चर अलग अलग हो, अगर हमारे बीच में समानता आ जाएगी, अगर हम सबको बराबर इज्जत देने लग जाएंगे तो फिर हमारे अंदर यूनिटी आती है और इसीलिए कहा जाता है यूनिटी इन डाइवर्सिटी इंडिया में। और इसी यूनि इसी यूनिटी का परिणाम है हमारी आज़ादी। यूनिटी थी तो हम समानता से लड़े, संघर्ष किया और हमने आज़ादी प्राप्त की। उस स्वतंत्रता संग्राम में दलित भी थे, वुमेन औरतें भी थी, ट्राइबल्स भी थे, जनजातियाँ और पीजेंट्स वगैरह भी थे जो छोटे मोटे काम करते हैं वो लोग भी थे। तो सबने मिल के स्वतंत्रता संग्राम लड़ा और उसके बाद हमें समानता के साथ संघर्ष किया और हमें आज़ादी मिल गई। लेकिन अगर हम वहाँ भी ऐसी बढ़ जाते कि ये दलित है मैं इसके साथ नहीं जाऊँगा, ये मुसलमान है इसके साथ नहीं मिल के काम करूँगा, तो क्या हम आज़ाद हो पाते? नहीं हो पाते। तो उसी तरह से आज अगर हम अपने देश को लेके नहीं चलेंगे साथ में, अपनी डाइवर्सिटी के, अपनी विविधता के साथ साथ हम अपने देश को लेके नहीं चलेंगे तो देश बढ़ जाएगा।
मुस्लिम्स के बारे में कहानी है हमारी, सब इसी को मानते हैं कि मुस्लिम्स अपनी लड़कियों को नहीं पढ़ाते हैं, जबकि ये पूरी रिपोर्ट के हिसाब से, रिपोर्टों के हिसाब से जबकि ये गलत है। मुस्लिम्स जहाँ भी अच्छी कंडीशन में हैं, जहाँ उनकी आर्थिक स्थिति अच्छी है, वो अपनी लड़कियों को भी पढ़ाते हैं। जहाँ स्कूल आसपास हैं वहाँ पर वो अपनी लड़कियों को भेजते हैं। अगर कहीं दूर हैं तो वो नहीं भेज पाते हैं, ऐसे केसेस भी हैं। लेकिन अगर मुस्लिम्स ही होना इस बात की दलील होता कि मुस्लिम अपने बच्चों को नहीं पढ़ाते, तो केरल का पढ़ाई का रेट, एजुकेशन का रेट इतना हाई नहीं होता, वहाँ पर मुस्लिम ज़्यादा है। मंदिरों में प्रवेश के लिए दलितों ने किया खुद का आयोजन किया जो है इनका, जो दलित हैं इनको मंदिरों में प्रवेश नहीं दिया जाता था, इन्होंने उसके लिए आंदोलन किए हैं, आंदोलन से उनको उसमें एंट्री मिली है। महिलाओं ने शिक्षा के लिए पुरुषों के समान अधिकारों की मांग की है। स्ट्राइविंग फॉर इक्वालिटी, तो इक्वालिटी या बराबरी कभी भी आसानी से नहीं मिलती है। जैसे मंदिरों में प्रवेश के लिए दलितों को बराबरी आसानी से नहीं मिली है, महिलाओं को शिक्षा का अधिकार और वोट डालने का अधिकार और बाकी अधिकार आसानी से नहीं मिले हैं। साहूकार के खिलाफ किसानों और आदिवासियों के बीच संघर्ष हुए हैं, तो संघर्ष के बाद ही उनको अपने हक मिले हैं। तो बिना संघर्ष के पूरी दुनिया ने आज तक किसी को कुछ नहीं दिया है और इसी के लिए संघर्ष होते रहते हैं। इंडिपेंडेंट इंडिया, समानता को प्रमुख मूल्य के रूप में मान्यता दी गई। जब भारत आज़ाद हुआ तो सबको समान मान लिया गया भारत में। हालांकि अभी भी कितना हम दे पा रहे हैं वो अलग मुद्दा है, लेकिन संविधान ने सबको समान माना है। अस्पृश्यता यानी अनटचेबिलिटी ख़त्म कर दी है, जो दलितों के प्रति थी उसको ख़त्म कर दिया गया है संविधान के द्वारा, और विविधता के लिए सम्मान की भावना पैदा कर दी गई है। यानी कोई भी धर्म का लोग है सबको बराबर सम्मान दिया जाएगा, किसी भी रेस, किसी भी कास्ट, किसी भी लिंग की है, सबको सम्मान दिया जाएगा। यह है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन की preamble, we the people of India, यानी हम भारत के लोग। और इसमें हम भारत के लोग का मतलब यह है, उसमें सब दलित, उसमें मुस्लिम, हिंदू, सिख, ईसाई, बौद्ध, जैन सभी आ गए, सब बराबर हैं। और हम भारत के लोग अपने संविधान को अंगीकृत कर रहे हैं, अपने आप को ये राइट दे के, अपने आप को ये सारे अधिकार दे के, ठीक है। तो इस चैप्टर में इतने रखेंगे, थोड़ा सा इसमें इसको मैंने टच किया है, बाकी आप बुक से पढ़ लेना, इसको थोड़ा समझाने की कोशिश की है, ठीक है। बाकी अगली वीडियो मिलेंगे अगले चैप्टर में, तब तक के लिए बाय, थैंक्स फॉर वॉचिंग।